Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में हम HaryanaGK के कुछ ऐसे सिलेक्टेड क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि हरियाणा के ऑनलाइन एग्जाम्स में पूछे गए हैं और ये आने वाले आपके HSSC एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये इस वीडियो का पार्ट वन है, इसमें स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हरियाणा में कनफारा संप्रदाय इसका मुख्य केंद्र कौन से थे? कनफारा संप्रदाय के मुख्य केंद्र थे पेहोवा और अस्तल बोहर। पेहोवा कहां पर है? कुरुक्षेत्र में है, अस्तल बोहर रोहतक में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सिंगर रुपिंदर हांडा का जन्म हरियाणा के किस जिले में हुआ? रुपिंदर हांडा का जन्म हरियाणा के सिरसा जिले में हुआ। वहीं रुपिंदर हांडा किस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं? ये गायक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेसिम भिवानी टेक्स, टेक्सटाइल लिमिटेड को पहले किस नाम से जाना जाता था? तो इसको पहले पंजाब कॉटन मिल्स के नाम से जाना जाता था। और इसकी स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना 1938 में हुई थी। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है। Haryana dairy development cooperative federation limited की स्थापना किस वर्ष में हुई? तो इसकी स्थापना हुई 1977 में, यानी ये स्टार्ट हुआ था 1977 में। और वहीं जो Haryana dairy development cooperative federation limited के द्वारा दूध बनाया जाता है वो किस नाम से होता है? वीटा के नाम से। हरियाणा के नूंह जिले की स्थापना किस तारीख को की गई? तो नूंह जिला बनाया गया 4 अप्रैल 2005 को। और वहीं 15 अगस्त 2008 को पलवल जिला बनवाया गया, पलवल जिला बनाया गया। पलवल हरियाणा का 21वां जिला था, नूंह हरियाणा का 20वां जिला था, जो अब नूंह या मेवात। और वहीं हरियाणा का 22वां जिला बना चरखी दादरी। चरखी दादरी हरियाणा के किस मंडल के अंतर्गत आता है? रोहतक मंडल के अंतर्गत आता है। और रोहतक मंडल के अंतर्गत हरियाणा के मैक्सिमम जिले आते हैं, 5 जिले आते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। और वहीं प्रेजेंट टाइम में हरियाणा में कितने मंडल है? प्रशासनिक मंडल 6 प्रशासनिक मंडल है, जिसमें से करनाल और फरीदाबाद ये लेटेस्ट बनाए गए हैं। अंबाला विभाग समाप्त किया गया, तत्पश्चात उसे सन किस सन में उसे दिल्ली विभाग में सम्मिलित किया गया? तो इसे सम्मिलित किया गया 1886 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धार के राजा भोज निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित थे? तो राजा भोज परमार राजवंश से संबंधित थे। और राजा भोज कहाँ के राजा थे? धार के।
देसी रियासतों में लोगों के संगठनों द्वारा चले राष्ट्रीय आंदोलन को क्या कहते थे? तो इन राष्ट्रीय आंदोलनों को कहते थे प्रजामंडल आंदोलन, जो किसके द्वारा चलाए जाते थे? देसी रियासतों के लोगों के द्वारा। हरियाणा सरकार के प्रथम एडवोकेट जनरल कौन थे? तो हरियाणा सरकार के प्रथम एडवोकेट जनरल थे आनंद स्वरूप। हरियाणा का नाम हरिक्षेत्र किस ग्रंथ में है? कुरुक्षेत्र का नाम, हरियाणा का नहीं, कुरुक्षेत्र का नाम हरिक्षेत्र किस ग्रंथ में है? तो कुरुक्षेत्र को हरिक्षेत्र कहा जाता है स्कंद पुराण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से हरियाणा का कौन सा खिलाड़ी बास्केटबॉल से संबंधित है? तो बास्केटबॉल से संबंधित है अजमेर सिंह। वही साइना नेहवाल बैडमिंटन से संबंधित है, जो कि हरियाणा के हिसार जिले से बिलोंग करती है। किस जिले से बिलोंग करती है? हिसार जिले से। और वही सुमन बाला, सुमन बाला हॉकी से बिलोंग करती है। और सुमन बाला हरियाणा के मारकंडा, शाहबाद मारकंडा से बिलोंग करती है। और वहीं इनका जन्म 15 दिसंबर 1981 को हुआ था। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की ग्रांड ओल्ड लेडी किसे कहा जाता है? ग्रांड ओल्ड लेडी कहा जाता है अरुणा आसफ अली को। देश का पहला राज्य जिसने ऑनलाइन कस्टडी सर्टिफिकेट शुरू किए तो वह हरियाणा। पहला अत्याधुनिक आंगनवाड़ी केंद्र नंदघर 2015 में कहां खोला गया? तो यह खोला गया हसनपुर, जो कि सोनीपत में है। हरियाणा के खेलों में लाइफ टाइम अचीवमेंट का 2 लाख रुपए का पुरस्कार महिलाओं को किस नाम से दिया जाता है? आपको याद रखना महिलाओं को, तो महिलाओं को दिया जाता है रानी लक्ष्मीबाई के नाम से। निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, यानी जो गलत है वो आपको बताना है। कपिल मुनि मेला कैथल में लगता है, कपाल मोचन मेला यमुनानगर में मिलता है, लगता है, सूर्य ग्रहण मेला कुरुक्षेत्र में लगता है, चैत चौदस मेला ये लगता है पिहोवा जो कि कुरुक्षेत्र में है, तो ये आपका पिहोवा कुरुक्षेत्र आना था। हरियाणा के टीवी कलाकार कुणाल कुमार का जन्म हरियाणा के किस जिले में हुआ? कुणाल कुमार का जन्म हरियाणा के फरीदाबाद जिले में हुआ। और वही सोनू निगम भी हरियाणा के फरीदाबाद जिले से बिलोंग करते हैं। हरियाणा के किस स्थान पर कैरेज एंड वैगन वर्कशॉप स्थित है? Carriage and wagon workshop Jagadhri में स्थित है, जो कि हरियाणा के यमुनानगर जिले में स्थित है। किस विद्वानों ने हरियाणा में पुरातत्विक पर्यवेक्षण की नींव रखी, यानी आर्कियोलॉजिकल एक्सप्लोरेशन की नींव हरियाणा में किन्होंने रखी? इसमें आपका कनिंघम, डीबी स्पूनर और सी रोजर्स, इन सभी ने। तो इसमें आपका आंसर आएगा यह सभी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही study zone चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का बटन जरूर दबाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन इंडिपेंडेंस लीग, इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई? इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की गई रास बिहारी बोस के द्वारा। पंचकुला हरियाणा के अरुणा आसफ अली एक प्रसिद्ध, तो अरुणा आसिफ अली एक एक्टिविस्ट, राजनीतिज्ञ और पब्लिशर है। तो इसमें आपका आंसर आएगा ये सभी। और अरुणा आसिफ अली हरियाणा के किस जिले से बिलोंग करती है? पंचकुला जिले से बिलोंग करती है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। हरियाणा के खेलों में लाइफ टाइम अचीवमेंट का दो लाख रुपए का पुरस्कार पुरुषों को किस नाम से दिया जाता है? तो पुरुषों को दिया जाता है महाराणा प्रताप के नाम से और महिलाओं को रानी लक्ष्मीबाई के नाम से। भारत में परशुराम का एकमात्र मंदिर हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो परशुराम का मंदिर स्थित है जींद में। परिणीति चोपड़ा का जन्म हरियाणा के किस जिले में हुआ? परिणीति चोपड़ा का जन्म हरियाणा के अंबाला जिले में हुआ और यह एक अभिनेत्री है। सिंधु घाटी सभ्यता स्थल सीसवाल का उत्खनन किसने किया? तो सीसवाल का उत्खनन किया गया सूरज भान के द्वारा। हरियाणा सरकार की हाल ही की घोषणा के अनुसार हरियाणा हंड्रेड एक एकीकृत पुलिस आपातकालीन तंत्र, इसका मुख्यालय हरियाणा के किस जिले में होगा? हरियाणा हंड्रेड का मुख्यालय है पंचकुला में। हरियाणा सरकार ने शिक्षा विभाग में किस पारदर्शी प्रणाली से पीजीटी के स्थानांतरण किए? तो यह किए एमआईएस पोर्टल के द्वारा। हरियाणा का कौन सा गांव स्वप्रेरित आदर्श गांव घोषित किया गया? तो हरियाणा का स्वप्रेरित आदर्श गांव जो कि पहला आदर्श गांव बना यह है सुई, जो कि भिवानी में है। आर्य समाज कब स्थापित किया गया? आर्य समाज की स्थापना की गई अठारह सौ पिचहत्तर में। फरीदाबाद हरियाणा की तुलिका गांगुली निम्न में से किस व्यवसाय से जुड़ी है? तुलिका गांगुली जुड़ी है पार्श्विक गायिका और रियलिटी शो, इन दोनों से। और वहीं तुलिका गांगुली का जन्म हरियाणा के किस जिले में हुआ? फरीदाबाद जिले में। ये क्वेश्चन भी आपको जिला भी याद रखना है, तुलिका गांगुली फरीदाबाद जिले से बिलोंग करती है। मोहिंदर प्रताप चंद एक प्रसिद्ध कवि है, उनकी काव्य भाषा कौन सी है? मोहिंदर प्रताप चंद की काव्य भाषा है उर्दू।
हरियाणा लोक सेवा आयोग के चेयरमैन की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? हरियाणा लोक सेवा आयोग के चेयरमैन की नियुक्ति की जाती है राज्यपाल के द्वारा। और आपके लिए इंपॉर्टेंट है, प्रेजेंट टाइम में हरियाणा लोक सेवा आयोग के चेयरमैन कौन है? श्री आर के पंचनंदा। पंचनंदा ये हाल ही में जुलाई 2019 में, जुलाई 2019 में ये हरियाणा लोक सेवा आयोग के यानी हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन बनाए गए हैं। इससे पहले हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन कौन थे? मनवीर सिंह भडाना। और HSSC Haryana staff selection commission के चेयरमैन कौन है? भारत भूषण भारती। तो ये आपको HSSC के चेयरमैन और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के नए चेयरमैन कौन बनाए गए हैं? आर के पंचनंदा। ये जुलाई 2019 में ही बनाए गए हैं। हरियाणा में हरी भूमि समाचार पत्र किस नगर से निकलता है? हरी भूमि समाचार पत्र निकलता है रोहतक से। हरियाणा का कौन सा शहर सूचना तकनीकी का हब है? तो सूचना तकनीकी का हब है गुरुग्राम शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली का जन्म वर्ष कौन सा है? तो इनका जन्म हुआ है 1837 में और इनका जन्म कहां पर हुआ है? पानीपत में। तो ये डिस्ट्रिक्ट भी आपसे पूछी जाती है। वही इनकी मृत्यु, इनकी मृत्यु हुई है 30 सितंबर 1914 को और इनकी मृत्यु भी कहां पर हुई है? पानीपत में, पानीपत में। और अल्ताफ हुसैन अली उर्दू के, उर्दू के एक प्रसिद्ध कवि और लेखक थे, तो इनका भाषा भी आपको याद रखनी है। हरियाणा में ख्याति प्राप्त प्रबंधन विकास संस्थान यानी एमडीआई मैनेजमेंट डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट, ये कहां पर है? गुड़गांव में। और वहीं अगर आपसे इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट पूछा जाए तो वो कहां पर है? रोहतक में। भारतीय कला संस्कृति का प्रतीक, प्रतीक किंगडम ऑफ ड्रीम्स, यह कहां पर है? किंगडम ऑफ ड्रीम्स है गुड़गांव में। वहीं किंगडम ऑफ ड्रीम्स का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? श्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के द्वारा। और कब किया गया? 29 जनवरी 2010 को। तो ये डेट भी आपको याद रखनी है। 2010 में किंगडम ऑफ ड्रीम्स का उद्घाटन किया गया भूपेंद्र सिंह हुड्डा के द्वारा, तत्कालीन मुख्यमंत्री जो उस टाइम में मुख्यमंत्री थे भूपेंद्र सिंह हुड्डा। और ये कहां पर है? गुड़गांव में। और kingdom of dreams great India Nautanki company है जो कि Wizcraft international entertainment private limited और अपरा ग्रुप ऑफ कंपनीज का एक संयुक्त उद्गम है, उद्यम है।
सच्चर फॉर्मूला यह कब लागू किया गया? सच्चर फॉर्मूला लागू किया गया अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को, 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को। और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आजाद हुआ था और तब हरियाणा पंजाब प्रांत का हिस्सा था। और उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ उनचास में जब हरियाणा पंजाब का भाग था, उस समय पंजाब के मुख्यमंत्री थे भीमसेन सच्चर और उसके शासनकाल में पंजाब प्रांत के भाषा के प्रश्न पर विद्रोह उत्पन्न हुआ, जिसमें हिंदी भाषी क्षेत्रों में, यानी जो हिंदी भाषी क्षेत्र थे जो कि आज के हरियाणा के अंतर्गत आते हैं, वहां पर पंजाबी बढ़ाने का विद्रोह हुआ। और इसके परिणाम स्वरूप इस समस्या को समाधान देने के लिए एक फॉर्मूला लागू किया गया, जिसे क्या नाम दिया गया? सच्चर फॉर्मूला। और यह फॉर्मूला लागू किया गया 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को। और इस फॉर्मूले के अनुसार पंजाब को दो क्षेत्रों में बांट दिया गया, एक आपके आते हैं पंजाबी क्षेत्र और दूसरे हैं हिंदी क्षेत्र। हिंदी क्षेत्रों में हिंदी पढ़ाई जाती और पंजाबी क्षेत्रों में पंजाबी पढ़ाई जा, पढ़ाई जाती। तो सच्चर फॉर्मूला ये उस समय के हरियाणा के मुख्यमंत्री के नाम पर हुआ, भीमसेन सच्चर के नाम पर। और वहीं हरियाणा पंजाब से अलग कब हुआ? 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा पंजाब से अलग होकर एक नया राज्य बना। और यह कौन से नंबर का राज्य बना, ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यह भारत का सत्तरवां राज्य था हरियाणा। हरियाणा के रुपिंदर हांडा निम्न में से किस व्यवसाय के साथ जुड़े हैं? तो रुपिंदर हांडा जुड़े हैं गायकी के साथ और रुपिंदर हांडा हरियाणा के सिरसा जिले से बिलोंग करते हैं। रक्षाबंधन पर किस जिले में बाबा खेड़े वाले का मेला लगता है? तो बाबा खेड़े वाले का मेला लगता है भिवानी जिले में। और बाबा खेड़े वाले का मेला किस उत्सव पर लगता है? यह लगता है रक्षाबंधन के अवसर पर। यमुनानगर में भारत स्टार्च एवं केमिकल लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष में हुई? भारत स्टार्च एवं केमिकल लिमिटेड की स्थापना हुई उन्नीस सौ अड़तीस में। और कहां पर हुई? यमुनानगर में। अप्रैल मई के दौरान शाह चौखा खोरी मेला, इसका आयोजन कहां पर होता है? तो शाह चौखा खोरी मेले का आयोजन किया जाता है गुड़गांव या गुरुग्राम में। ज्ञानोदय ये किस प्रकार का एक समाचार पत्र था जो कि हिसार से प्रकाशित होता था? तो ज्ञानोदय एक साप्ताहिक यानी एक वीकली न्यूज़पेपर था। अकबर के समय में हरियाणा के किस स्थान पर टकसाल थी जहां जलाली सिक्का बनाया जाता था? तो यह सिक्का बनाया जाता था नारनौल में। नारनौल प्रेजेंट टाइम में महेंद्रगढ़ का मुख्यालय है। और वहीं अकबर अकबर और हेमू के बीच में 1556 में पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ, जिसमें अकबर की विजय हुई थी और हेमू मारा गया था। ये भी आपके एग्जाम्स में बहुत बार पूछा जाता है। और रे, हेमू रेवाड़ी से संबंधित था और हेमू दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला अंतिम हिंदू शासक था। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है। और हेमू ने विक्रमादित्य की उपाधि ग्रहण की थी। हरियाणा में टोटल कितनी तहसीलें हैं? तो प्रेजेंट टाइम में हरियाणा में 93 यानी तिरानवे तहसीलें हैं और 22 जिले हैं, 6 प्रशासनिक मंडल हैं। भिवानी निवासी प्रसिद्ध साहित्यकार तुलसीदास शर्मा दिनेश, इसकी कीर्ति कौन सी है? तो तुलसीदास शर्मा दिनेश की कीर्ति है सतसई, सत्याग्रही प्रहलाद और भगत भारती, यानी ये तीनों तुलसीदास शर्मा के द्वारा लिखी गई है। तो इसमें आपका आंसर आएगा ये सभी है। और तुलसीदास शर्मा हरियाणा के किस जिले से बिलोंग करते हैं? भिवानी जिले से। सूर्य देव देवता की प्रतिमाएं हरियाणा के निम्नलिखित में से कौन से स्थलों से खोजी गई है? सूर्य देवी देवता की प्रतिमाएं मिली है हांसी, बेरी और तोशाम, इन तीनों जगह जगह से। तो इसमें आपका आंसर आएगा यह सभी। हरियाणा के निम्नलिखित में से किस स्थान पर नवोदय विद्यालय स्थित नहीं है या जवाहर नवोदय विद्यालय स्थित नहीं है? तो हरियाणा में नवोदय विद्यालय टीटराम कैथल, देवराला भिवानी, ओडन सिरसा, इन तीनों स्थान पर है। अकबरपुर अंबाला, यहाँ पर यह नवोदय विद्यालय नहीं है, तो इसमें आपका आंसर आएगा फोर्थ। आपका क्वेश्चन एज it is पूछा जाता है, तो इसलिए आपको जो है ये तीनों तो याद करने हैं। कहीं आपके आने वाले एग्जाम में सेम क्वेश्चन आपका ऐसे ही आ सकता है, तो आपको ये तीनों तो याद ही करने। टीटराम कैथल में नवोदय विद्यालय, देवराला भिवानी में है, ओडन सिरसा में है। और वहीं जवाहर नवोदय विद्यालय का आरंभ कब हुआ? यह हुआ उन्नीस सौ पचासी छियासी के दौरान। और वहीं प्रेजेंट टाइम में ये विद्यालय तमिलनाडु राज्य को छोड़कर अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप समेत, यानी अंडमान निकोबार में भी नवोदय विद्यालय, लक्षद्वीप में भी है। तो वर्तमान समय में टोटल पांच सौ इक्यावन नवोदय विद्यालय है। और ये किस जिले में नहीं है प्रेजेंट में? तमिलनाडु में। और हरियाणा में आपको जो है ये तीनों याद करने हैं। ये आपके जो है हरियाणा में नवोदय विद्यालय है जहां जहां पर है, तो आपका देख सकते हैं देवराला भिवानी में है। आपका जो दूसरा पूछा गया था कैथल, टीटराम कैथल में, और तीसरा जो आपका ऑप्शन था वो था ओढन सिरसा। सिरसा का देखते हैं, तो ये आपका जो है ओढन सिरसा। तो ये तीनों आपके जो है जवाहर नवोदय विद्यालय जो आपको याद करने हैं। बाकी आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये सभी जवाहर जवाहर नवोदय विद्यालय है जो कि हरियाणा में है, हर एक जिले के साथ। जैसे कोलान अंबाला में है, ये आपका जो है खेरा खेरी जो कि फतेहाबाद में है, नगीना जो कि मेवात में है, पबरा हिसार में है। लेकिन आपको जो जो पूछ लिए वो जरूर याद करने है, क्योंकि आपका as it is question Hari HSSC के एग्जाम में पूछा जाता है। हाल ही में हरियाणा सरकार ने विश्व युवा महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्वर्ण और कांस्य पदक जीता। स्वर्ण और कांस्य पदक विजेता को कौन सा असाधारण उपहार देने का निर्णय लिया? तो हरियाणा सरकार ने विश्व युवा महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिपों को देसी गाय उपहार के रूप में देने का निर्णय लिया है। निम्नलिखित में से किस जिले में कुनालपुर हड़प्पा स्थान खोजा गया? तो यह स्थान खोजा गया फतेहाबाद में। निम्न में से कौन सी नदी प्राचीन काल में अरुणा के नाम से जानी जाती थी? तो मारकंडा नदी का प्राचीन नाम है अरुणा। ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइए, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा व्हाट्सएप ग्रुप पर, ज्यादा से ज्यादा फेसबुक पेजेस पर, जिस भी प्रकार से आप शेयर कर सकते हैं इसको शेयर जरूर करें। आप हमें व्हाट्सएप ग्रुप पर भी फॉलो कर सकते हैं, ये हमारा व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है, आप इससे जुड़ सकते हैं और Haryana Current Affairs और HaryanaGK की लेटेस्ट वीडियोज पा सकते हैं। Thank you. जय हिंद, जय भारत।